और चर्चा को सम्रुद्द करने का अपने अपने तरीके से प्रयास भी किया। इस चर्चा को सम्रुद्द करने के प्रयास करने वाले सभी आधन ये साथियों का भी मेरे दय से आभारव्यक्त करता हूं, अभिनंदन करता हूं। कुछ साथिवों के लिए आलोचना करना कड़ी बाते करना यह उनकी मजबूरी थी उनके प्रतिवी में संबेदनाई प्रकट करता हूं मैं उस दिन तो कह नहीं पाया लेकिन मैं खड़ी जी का विशेष आभार प्रकट करता हूं बहुत ध्यान से सुनदा था खड़ी जी उस दिन का है और ऐसा अनदा या ऐसा बहुत कम मिलता है लोगसभा में तो कभी वे भी मिल जाता है लेकिन आजकल वह दूसरी ड्यूटी पर है तो मनोरणजन कम मिलता है लेकिन लोगसभा में मनोरणजी जो कमी हमें खड़ रही है उस दिन आपने पूरी कर दी और मुझे प्रसंता इस बाट की थी कि मने खड़ जी काफी लंबा बड़ी इंताहां बजे से इस्तानती से भोल रहते समय भी काफे लिया था तो मैं सोच रहा था कि अज़ादी मिली कैसे इतना असारा बोलने के अज़ादी मिली कैसे सोच तो रहा था लेकिन बाद में मेरे ध्यान में आया कि दो स्पेशल कमांडर जो रहते नो उस दिन नहीं थे और आजकल नहीं रहते हैं और इसलिए भावद भरपूर फाइदा स्वतंतरदा का आधनिया खर्गेजी ने उताया और मुझे लगता है कि उस दिन खर्गेजी ने सिनेमा का एक गाना सुना होगा ऐसा मोका फिर कहां मिलें और खर्गेजी भी खर्गेजी भी एंपार नहीं है कमांडर नहीं है तो चोके शके मारने भी मजा आ रहा था उनको देकिन एक बात खुशी की रही है उन्होंने जो चार सो सीट एंडिये के लिए आशिरवाद दिया तो और मैं हरवेजी के इन आशिरवाद को आपके आशिरवाद मेरे स्वराखों पर अब आपका शिर्वाग वापिक लेना तो ले सकते हैं तो कि एक खपाट तो आव गये हैं अधनिया सभापती जी मैंने आधनिया सभापती जी मुझे मुझे पिछला पिछले वर्ष का वो प्रसंग बराबर याद है उस सदन में हम बैठते थे और देश के प्रधान मंत्री की आवाज को गला गोंटने का बर्पूर प्यास किया रहें हम बड़े धैरिये के साथ बड़ी नम्रता के साथ आपके एक एक शब्दो को सुंते रहें और आज भी आगं न सुनने की तहारी के साथ आए हैं आप नसुनने की तहारी के साथ आए है theorem लेकिन मेरी आवाद को आप दमान ही सकते हैं, देश की जनता ने इस आवाद को ताकत दी हुई है, देश की जनता के आजिजवात से आवाज निकल रही है, और इसलिए आपने पिछली बार मैं 20 बार पुरी तायारी के साथ आया कि शायद आप जैसे 20 हजन में आये हैं, तो मर्यादाओं का पान करेंगी, लेकिन डेर पोने दो घंटे तक, क्या जुल्म किया था आप लोगों ने मुझ पर, और उसके बाद भी, मैंने एक भी शब्दों की मर्यादाय तोड़ी नहीं जाएं।